कोरोना में सिर्फ सैंतालीस लाख लोग मरे डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से, भारत सरकार के हिसाब से सिर्फ पाँच लाख।
मैं कह रहा हूँ डब्ल्यू एच ओ झूठ बोलता है। बीस करोड़ आदमी मरा नहीं, मारा गया कोरोना के टाइम में। मोदी जी चरित्रवान है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। वो मोदी जी अपने लिए कुछ नहीं करते, दूसरों के लिए करते, ये इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। परंतु जो राजनीति का मामला है, देश को संभाल नहीं पा रहे हैं। महंगाई बढ़ गई है, बेरोजगारी बढ़ गई है और सांप्रदायिकता ज़्यादा बढ़ गई है और मंदिर मस्जिदों के जो कि मुद्दे बढ़ गए हैं। तो मोदी जी
तो उन्होंने रास्ता बताया ना कि पकौड़ा तलो।
हाँ, पकौड़ा तलने की बात वो कर सकते हैं, वो इंजीनियर नहीं बना सकते, चौकीदार बना सकते हैं, पकौड़ा तलवा सकते हैं। मोदी जी यही काम कर सकते हैं, यही रोजगार बता। मालूम है कितने यशस्वी हैं। अभी दूसरे देश में फ्रांस इत्यादि कई जगह पर गए थे, वहाँ पर काले झंडे दिखाए गए थे और वो मीडिया ने नहीं दिखाया। मोदी जी को कोई वोट नहीं देगा, ई वी एम मशीन भी इनकी फेल हो जाएगी, चाहे कितनी भी बेईमानी कर लें।
ये मोदी जी ई वी एम से ई वी एम से चुन के आए हैं, ई वी एम में चोरी कर
बस ई वी एम ई वी एम ही इनको चुनती है और बाकी कोई नहीं चुनता। और हाँ, जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बस दाल रोटी खाएंगे, हरी के गुण गाएंगे।
जेल चले जाएंगे बाबा। सब सबूत है ई वी एम का?
हाँ, ई वी एम का एक सबूत नहीं, बहुत सबूत है और इसके लिए धरने पर पहले भी बैठ चुका हूँ कि हाँ, जो कि ऐसा सबूत है कि जहाँ इतनी वोट नहीं है वहाँ उससे ज़्यादा वोटें आई हैं।
क्या सबूत है?
S C, E C, O B C को समाप्त करने के लिए मोदी जी उनको प्राइवेट रेशन कर रहे हैं। प्राइवेट कंपनियाँ प्राइवेट कंपनी हो जाएंगी तो उसके बाद में आरक्षण समाप्त हो जाएगा।
अरे आप सही में ब्राह्मण समाज से हैं?
उनकी ये योजना है छोटे वर्ग के लोगों के साथ में।
आरक्षण समाप्त करने के लिए सब खेल कर रहे हैं।
हाँ, ये वो खेल हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। मोदी जी दूसरों को खुश करने के लिए ऐसा काम कर रहे हैं। अब मोदी जी भांग पीते हैं तो वो भी, उनके लोग भी, उनके चेले भी पीते होंगे, चमचे भी पीते होंगे भांग।
मोदी जी भांग पी, अरे एक कहावत हम बोले हैं कि एक नहीं कहता थी भांग पी के बोल रहा है।
हाँ, वो बिल्कुल पीते हैं। नहीं, आपने ही मुझे बताया और मैं पहले से जानता हूँ, जो तीन साल हम साथ में रहे थे तो वो भांग का सेवन करते हैं।
क्या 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 उनके साथ रहे तो क्या क्या उनके बारे में जाना बताइए जरा देर।
अब मैं ज़्यादा उस समय नहीं बताऊंगा, तो ज़्यादा बताना ठीक नहीं रहेगा। इसमें दिक्कत क्या है?
खून के छींटे तो आपके कपड़े पर भी होंगे जो हत्याएं हुई रथ, रथ मंदिर आंदोलन में।
नहीं तो उसी लिए उसी लिए हृदय परिवर्तन हो गया और मैं सेकुलर हो गया और मोदी जी अभी कट्टर है।
लगता है कि आपसे गलती हुई थी, अपराध किया आपने।
नहीं, मैं ये नहीं कहता, पर मैं सेकुलर हो गया। मुझे नहीं पता था कि ऐसा भी होता है, क्योंकि मुझे यदि मालूम होता तो मैं रथ यात्रा में कभी नहीं होता। मैं देश के अंतर्गत में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको बराबर मानता हूँ।
सब बराबर है।
हाँ, सब बराबर हैं इसमें।
आप यहाँ हिंदू धर्म खतरे में है और आप पेट्रोल और डीजल की चिंता सता रही है आपको।
कहाँ से खतरे में? प्रधानमंत्री हिंदू है, राष्ट्रपति हिंदू है, I A S, I P S, मुख्यमंत्री अधिकतर सभी नब्बे परसेंट हिंदू हैं, तो उसके अंतर्गत में हिंदू कहाँ खतरे में हो सकता है? केवल राजनीतिक पार्टियां और खासकर मोदी जी खतरे में है, तो उनकी गद्दी दो हज़ार चौबीस में जाएगी।
मोदी जी की गद्दी कौन ले लेगा? मोदी जी कल्कि अवतार हैं, भगवान विष्णु के रूप हैं। हर हर मोदी, घर घर मोदी, आप हरा दीजिएगा।
ये ये मान्यवर आप कह रहे हैं, जनता नहीं कह रही है।
पूरा मीडिया कह रही है।
मीडिया कह सकती है जो मोदी मीडिया है, बाकी सोशल मीडिया ऐसा नहीं कह सकती है।
छप्पन इंच की छाती है, दुनिया में डंका बज रहा है उनका।
मोदी जी की छप्पन की क्या छत्तीस की भी नहीं रही है, उनकी लाल लाल आंखों में पीलिया हो गया है। पहले कहते थे कि लाल लाल आंखें दिखानी चाहिए, अब लाल लाल आंखें क्या, जब कैलाश पर्वत हमारा चाइना के अंतर्गत में, वो लाल लाल आंखें कहाँ चली गई? मोदी जी को जॉन्डिस हो चुका है, अच्छी तरह से मालूम है। मोदी जी केवल यहाँ पर भारत में मंदिर मस्जिदों के नीचे तरह तरह के चिन्ह देख रहे हैं। कैलाश पर्वत हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है, वहाँ पर वो शिव भगवान को खोजने के लिए नहीं जा सकते हैं। मोदी जी को मैं ये कहना चाहूँगा, खोजना है तो वहाँ खोजिए जो राष्ट्र के लिए फायदा हो। वहाँ पर मुस्लिम भी साथ देगा, हिंदू भी साथ देगा, सभी लोग साथ देंगे, पर यहाँ पर आपस में ना लड़ाइए।
चाइना थर थर कांप रहा है मोदी जी के डर से।
तभी हमारे इतने सैनिकों को मारा था और मोदी जी ने नाटक किया था हम लोगों को समझाने के लिए, हमारे आंसू पहुंचने के लिए। मोदी जी के विषय में ज़्यादा नहीं कहूँगा, पर मोदी जी को जो करना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं और वो केवल जनता को गुमराह कर रहे हैं। इसलिए हम दो हज़ार चौबीस में मोदी जी का बैग जो कि जो थैला पैक कर रहे हैं और मोदी जी को दो हज़ार चौबीस में यहाँ से विदा कर देंगे। वो अपनी माता जी की सेवा जाके गुजरात में कर रहे हैं।
बाल बच्चा बीवी तक छोड़ दिए देश के लिए। राष्ट्र उनके लिए प्रथम है, उस देश की सेवा कर रहे हैं, उन राजनीति नहीं कर रहे हैं। साधु हैं, तपस्वी हैं, तपस्या कर रहे हैं, वो मोर को दाना खिला रहे हैं।
मोदी जी पत्नी के काम के नहीं थे, इसलिए मोदी जी को घर से भगा दिया गया।
मतलब क्या हुआ, पत्नी के काम के नहीं थे मतलब?
मैं कह रहा हूँ कमाते नहीं थे, निठल्ले थे, निकम्मे थे पहले से ही, इसीलिए कहाँ से खिलाते हैं, इसलिए उनको भगा दिया गया।
देश चला रहे हैं, आप कह रहे हैं निठल्ले हैं।
मैं और बात नहीं कह रहा, जो आप लोग देशवासी समझ रहे हैं वो नहीं कह रहा, मैं जो कह रहा हूँ वही कह रहा हूँ।
सेवा भाव से लगे हुए हैं तो पच नहीं रहा आप लोगों को, सेवा भाव से लगे हुए हैं तो पच नहीं रहा आप लोगों को, आप लोगों को राजनीति करना है।
आप बताइए, पूरी दुनिया में डंका बज रहा है उनका।
मैं ये कह रहा हूँ डंका नहीं बज रहा है, डंका इस बात का बज रहा है कि देश के अंतर्गत में कहाँ विश्व में जो कि लोग पहुँच गए हैं, और मोदी जी यहाँ पर केवल कभी शिव भगवान भोले को ढूंढते हैं, कभी मंदिर मस्जिद हिंदू मुसलमान सभी इन्हीं बातों को करते रहते हैं। मोदी जी बाकी जो करना चाहिए वो नहीं कर रहे।
फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी होने वाला है।
मैं ये कहना चाहता हूँ जनता की भुखमरी इतनी ज़्यादा है और बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है। बेरोजगारी का आप यदि चेकिंग करें तो बहुत बेरोजगारी है दुनिया के, भारत के अंतर्गत में। इससे मालूम पड़ जाएगा कि हमारी स्थिति क्या है। श्रीलंका के अंतर्गत में यही श्रीलंका करती थी और वो कहती रहती हम बढ़ रहे हैं बढ़ रहे हैं, पर लंका कहाँ पहुँच गई। हम देश को ऐसी स्थिति में नहीं जाने देंगे। इसलिए मोदी से कहेंगे महंगाई को रोकिए और बेरोजगारी समाप्त कीजिए।
आप कह रहे हैं कि महंगाई है, बेरोजगारी है। मोदी जी को देखिए, अयोध्या का पुनरुद्धार, भगवान राम को समझ रहे हैं, भगवान राम को विशाल महाविशाल मंदिर दे दिए, अयोध्या काशी का कायाकल्प कर दिया। अभी अभी ज्ञानवापी मसला होगा, मथुरा होगा, प्रधानमंत्री की छत्रछाया में देश तरक्की कर रहा है। आप पाकिस्तानी तो नहीं है बाबा, आप कार्ड दिखाइए, क्या भारतीय हैं?
मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मोदी जी वास्तव में बहुत काम कर रहे हैं और इतना काम कर रहे हैं कि उनके लिए सामने महंगाई नहीं है कि वो मशरूम खाते हैं हजारों रुपए किलो की और दस लाख रुपए का सूट पहनते हैं रोजाना, कई कई सूट बदलते हैं, उनके लिए महंगाई नहीं है।
तो आपको जलन हो रही है,
महंगाई तो उन भारतीयों के लिए। हाँ, जलन नहीं हो रही है। मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इतने बड़े व्यक्ति को सादा जीवन रहना चाहिए।
हैं?
हमारे यहाँ लाल बहादुर शास्त्री भी थे, और जो कि बहुत ऐसे महात्मा अब्दुल कलाम जी भी थे, और जो कि यहाँ शंकर दयाल शर्मा जी भी थे।
तो आप ही बड़े होशियार है, टीवी अखबार वाला पागल है, सब कह रहा है अंजना ओम कश्यप, सुधीर चौधरी, सब टीवी कह रहा है मोदी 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 मोदी। आप ही बड़े काबिल बन रहे हैं, मोदी जी की आलोचना कर रहे हैं।
जो मोदी मोदी नहीं कहेगा उसका टीवी भी तो बंद हो जाता है। जो मोदी मोदी नहीं कहता वो रात को मिलता भी कहाँ है दूसरे दिन। इसलिए यदि ये मजबूरी है उनकी, और मैं ये कहना चाहता हूँ सोशल मीडिया नहीं होती तो हम लोगों को दुनिया में हमारी बात को कोई नहीं जान पाता। मैं तो सोशल मीडिया का धन्यवाद देता हूँ। जब मुझे जेल के अंतर्गत में रखा गया कुछ दिन पहले ढाई महीने के लिए, तो मैं बताता हूँ आपके लिए तो कितना कितना बड़ा मामला हुआ।
जेल भी चले गए, पीछे पीछे थोड़ा मेरा कैमरा कर रहा है।
यहाँ पर कुछ पत्रकार महोदय, ऐसे मैं नाम नहीं बताना चाहूँगा, उनके पास भी फोन आया, प्रेशराइज किया गया। मैं कह रहा हूँ मोदी जी की मीडिया जितनी भी है वो केवल प्रेशर में है। एक बार मोदी जी को हट जाने दीजिए।
कितना दिन जेल में रहे बाबा?
वही मैं तो जेल जाता ही रहता हूँ, कभी गाँव के मुद्दे पर, कभी मोदी जी के मुद्दे पर, और मोदी जी मुझे जेल भेजते ही रहते हैं, अब भी भेज सकते हैं।
लेकिन आप एक बताइए, कोई काम ऐसा नहीं लग रहा है जो मोदी जी अच्छा किए? नोटबंदी, जी एस टी, ताली थाली बजवा दिए, कोरोना भगवा दिए, आप झुट्टो उनके पीछे पड़े हैं।
मैं कह रहा हूँ मोदी जी का एक भी काम हो, मोदी जी ने कोई काम किया? यदि कोई सबसे बड़ा निकम्मा जो कि सरकार है, निकम्मे जो प्रधानमंत्री हैं, तो मोदी जी है।
नोटबंदी,
मुझे इन शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
पाकिस्तान टाइट है,
मैं कह रहा हूँ मोदी जी पाकिस्तान और मुस्लिम दो शब्दों को निकाल दें, मोदी जी को कोई वोट नहीं देगा। ई वी एम मशीन भी इनकी फेल हो जाएगी, चाहे कितनी भी बेईमानी कर लें।
ये मोदी जी ई वी एम से ई वी एम से चुन के आए हैं, ई वी एम में चोरी कर
बस ई वी एम ई वी एम ही इनको चुनती है और बाकी कोई नहीं चुनता। और हाँ, जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बस दाल रोटी खाएंगे, हरी के गुण गाएंगे।
जेल चले जाएंगे बाबा। सब सबूत है ई वी एम का?
हाँ, ई वी एम का एक सबूत नहीं, बहुत सबूत है, और मैं इसके लिए धरने पर पहले भी बैठ चुका हूँ कि मोदी, हाँ, जो कि ऐसा सबूत है कि जहाँ इतनी वोट नहीं है वहाँ उससे ज़्यादा वोटें आई हैं।
क्या सबूत है?
यहाँ पर जो कि मशीनें जो कि हजारों की तादाद में लोगों ने पकड़ी हैं, ये सभी जो कि सामने प्रमाण है जो समाचारों में निकले, यदि चाहेंगे तो कलेक्शन करके बता दिया जाएगा।
मोदी का विरोध देश का विरोध है बाबा।
मैं मोदी जी का विरोध नहीं कर रहा, मोदी जी के कारनामे का विरोध कर रहा हूँ। कल को यदि मोदी जी प्रधानमंत्री ना रहे तो मोदी जी का कोई विरोध नहीं करूंगा। जब तक ये प्रधानमंत्री गद्दी पर रहेंगे और जब तक देश में हिंदू मुसलमान करेंगे, विकास के काम नहीं करेंगे, रोजगार लोगों को नहीं देंगे, जो वायदा किया था दो करोड़ हर साल रोजगार देंगे, तब तक मैं मोदी जी का पुरजोर विरोध करता रहूंगा, करता रहूंगा, करता रहूंगा।
वो यशस्वी प्रधानमंत्री हैं,
मुझे मालूम है कितने यशस्वी हैं। अभी दूसरे देश में फ्रांस इत्यादि कई जगह पर गए थे, वहाँ पर काले झंडे दिखाए गए थे और वो मीडिया ने नहीं दिखाया। तो मुझे मालूम है कितने यशस्वी हैं, बहुत अच्छी बात है, मैं उनका सम्मान करता हूँ। फिर मोदी जी से यही कहूँगा कि मोदी जी हर स्थिति के अंतर्गत में महंगाई को समाप्त करें, बेरोजगारी को समाप्त करें और देश के अंतर्गत में हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं होनी चाहिए, राष्ट्रवादिता की राजनीति होनी चाहिए।
तो सबसे बड़े राष्ट्रवादी हैं वो।
मोदी जी ये बात कह रहे हैं राष्ट्रवादी हैं, पर राष्ट्रवादी की बात करते हैं, वो राष्ट्रवादी हैं नहीं। मैं इस बात को अच्छी प्रकार से जनता जानती है, सब लोग जानते हैं।
कोई घोटाला हुआ मोदी जी के राज में बताइए?
और मैं कह रहा हूँ घोटाले इतने हुए हैं, इतना मालूम पड़ेगा। सबसे पहले वो ये बता दें, जो बीफ व्यापार होता है, गाय का मांस विदेश जाता है, उसके विषय में कभी स्वीकार किया है कि वो गाय का मांस भेजते हैं? वो कितना गाय का मांस जाता है, उसका लेन देन क्या है, वो स्वीकार ही नहीं करते हैं। बहुत घोटाले हुए।
अरे उनके डर से तो माल्या मोदी भाग गया देश से।
मैं ये कह रहा हूँ मोदी जी के मित्र थे और मित्र उन्होंने भगाए, करोड़ों रुपए उनको दिया, उसके बाद में वो गए हैं, ये सब मित्र हैं।
बहुत ग, बहुत गलत आरोप लगा रहे हो, मोदी जी का दोष है सब, भाग गया सो।
हाँ, ये ये मोदी जी का दोष है, कमजोर प्रधानमंत्री है, इस कारण से इतने घोटाले हुए, नहीं तो कोई घोटाला नहीं होता।
जो विदेश भाग गया है मोदी जी के डर से भागा है।
नहीं, डर की वजह से नहीं, मोदी जी के सुरक्षा जो कि संरक्षता की वजह से भागा है, नहीं तो उसका पासपोर्ट जब्त कर लिया जाता है, इंटरपोल उसे आज भी ला सकती, परंतु ऐसा नहीं किया कि मोदी जी की संरक्षता उनके साथ है, उनके फोटो उनके साथ है और उनके जो कि हर स्थिति के अंतर्गत में उनके मित्र हैं वो।
अच्छा बाबा, कुछ सीरियस सवाल लीजिए, जो कंपनियां प्राइवेटाइज हो रही है उसके बारे में आपकी क्या राय है?
देखिए, प्राइवेटाइज नहीं होनी चाहिए कंपनियां, सरकारी होनी चाहिए, क्योंकि इससे आरक्षण को समाप्त करने के लिए, S C B C O B C को समाप्त करने के लिए मोदी जी उनको प्राइवेटेशन कर रहे हैं। प्राइवेट कंपनियां प्राइवेट कंपनी हो जाएंगी तो उसके बाद में आरक्षण समाप्त हो जाएगा।
अरे आप सही में ब्राह्मण समाज से हैं?
उनकी ये योजना है छोटे वर्ग के लोगों के साथ में।
आरक्षण समाप्त करने के लिए सब खेल कर रहे हैं।
हाँ, ये वो खेल हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। मोदी जी दूसरों को खुश करने के लिए ऐसा काम कर रहे हैं। और मैं कहता हूँ प्राइवेट कंपनी हो जाती है तो हमें प्रधानमंत्री की क्या ज़रूरत है, देश को भी फिर कोई कंपनी चला लेगी।
ये देख रहे हैं कि कुछ सब लोग प्रदर्शन कर रहे हैं कि हमको पेंशन दो पुराना वाला, कि सरकारी कर्मचारी लोग काम धंधा कुछ करता नहीं है, खाली पेंशन खोज रहा है।
नहीं, सरकारी कर्मचारियों को पेंशन होनी चाहिए और जो बहुत ज़्यादा वेतन बढ़ गए लाखों की तादाद में, वो वेतन आधे होने चाहिए, इसमें कोई शंका नहीं है, परंतु उनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। उन्होंने जीवन भर मेहनत की है।
तो वाजपेयी बाज, भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी ने पेंशन खत्म किया था, कोई कुछ सोच समझ के ही तो किया होगा।
नहीं नहीं, उनकी वो कमजोरी थी, अर्थव्यवस्था को संभाल नहीं पाए थे। हालांकि जो बुजुर्ग हो गया है और उन्होंने साठ साल तक आ, समाज की सेवा की है, उसको पेंशन मिलनी चाहिए, कम मिले चाहे।
अच्छा, आप टी वी देखते हैं कि नहीं बाबा?
हाँ, देखते हैं कभी कभी।
तो टी वी अखबार वाला सब भांग पिए हुए है, वो सब जो इतना मोदी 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 कर रहा है, इतना तारीफ कर रहा है, आपके कहने से देश मानेगा कि टी वी अखबार की बात
अब मोदी जी भांग पीते हैं तो वो भी, उनके लोग भी, उनके चेले भी पीते होंगे, चमचे भी पीते होंगे भांग।
मोदी जी भांग पीते?
हाँ, वो बिल्कुल पीते हैं।
अरे एक कहावत हम बोले हैं कि एक नहीं कहता थी भांग पी के बोल रहा है।
नहीं, आपने ही मुझे बताया और मैं पहले से जानता हूँ, जो तीन साल हम साथ में रहे थे तो वो भांग का सेवन करते हैं।
क्या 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 उनके साथ रहे तो क्या क्या उनके बारे में जाना बताइए जरा देश।
अब मैं ज़्यादा उस समय नहीं बताऊंगा, तो ज़्यादा बताना ठीक नहीं रहेगा, परंतु हम रहे नहीं, मध्य प्रदेश मंदसौर जिले में रहे हम लोग, नाहरगढ़ नाम का जो कि तहसील में रहे हैं हम, जो कि गांधी सागर के पास रहे हैं हम, अहमदाबाद में रहे हैं हम, जो कि
डर लग रहा है आपको? हाँ। हम्म।
हाँ हाँ।
हम सुखानंद में रहे हैं, जहाँ सुखदेव जी ने तपस्या की है। ये भी जो कि आपको इसी में पड़ेगा, मध्य प्रदेश मंदसौर जिले में पड़ेगा। हम चित्तौड़गढ़ रहे हैं और देश के काफ़ी विभिन्न भागों में हम साथ में रहे हैं और कश्मीर में भी रहे।
तो क्या देखा? वो तो तपस्वी हैं, कम खाते हैं, भिक्षाटन करके रहे हैं, राष्ट्र की सेवा कर रहे हैं। आपने क्या देखा वो बताइए देश को।
देखिए, मैं कह रहा हूँ साधु के तौर पे देखा जाए तो मोदी जी संत हैं, इसमें कोई शंका नहीं है। मोदी जी चरित्रवान है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। वो मोदी जी अपने लिए कुछ नहीं करते, दूसरों के लिए करते, ये इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। परंतु जो राजनीति का मामला है, देश को संभाल नहीं पा रहे हैं। महंगाई बढ़ गई है, बेरोजगारी बढ़ गई है और सांप्रदायिकता ज़्यादा बढ़ गई है और मंदिर मस्जिदों के जो कि मुद्दे बढ़ गए हैं। तो मोदी जी
तो उन्होंने रास्ता बताया ना कि पकौड़ा तलो,
हाँ, पकौड़ा तलने की बात वो कर सकते हैं, वो इंजीनियर नहीं बना सकते, चौकीदार बना सकते हैं, पकौड़ा तलवा सकते हैं। मोदी जी यही काम कर सकते हैं, यही रोजगार बता सकते हैं।
कोई एक अच्छा चीज बता दीजिए।
कैसे क्या चीज़ अच्छी, उनकी कोई अच्छी चीज़ हो तभी तो बताऊं।
कोरोना में सिर्फ सैंतालीस लाख लोग मरे डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से, भारत सरकार के हिसाब से सिर्फ पाँच लाख।
मैं कह रहा हूँ डब्ल्यू एच ओ झूठ बोलता है। बीस करोड़ आदमी मरा नहीं, मारा गया कोरोना के टाइम में। जनसंख्या नियंत्रण तो नहीं कर पाए, जेल चले जाएंगे तो क्या दिक्कत है, वहां पर भी लोग रहते हैं।
बाबा जेल चले जाओगे आप। ये मैं इसकी पुष्टि नहीं करता हूँ बीस करोड़ की, ये बाबा की जिम्मेदारी है। नेशनल दस्तक पुष्टि नहीं करता है।
हाँ, मैं मैं जिम्मेवारी के सहित कहता हूँ, पूरी जांच करा लीजिए कि क्या क्या नहीं हुआ। परंतु मैं ये कहना चाहूँगा, अब भी देश को रोजगार दीजिए, महंगाई समाप्त कीजिए, ढाई सौ रुपये का सिलेंडर दीजिए, डीजल और पेट्रोल पैंतीस से चालीस रुपये तक कीजिए। मैं ये निवेदन करूँगा। और हर हाथ में
तो महंगाई कम कर तो दी है, कल ही तो पैसे कम किए, गैस पे भी दो सौ की सब्सिडी कर दी है।
पैंसठ रुपये पैंसठ रुपये का इन्होंने जो कि महंगाई बढ़ा करके डीजल पेट्रोल पर तब जाके दस रुपये कम
महंगाई की बात कर रहे हैं, कम कर रहे हैं ना अब।
आठ रुपए कम हो गया।
किए और दो सौ रुपये उनको किए।
महंगाई कम कर रहे हैं।
बहन, दो सौ रुपये उज्ज्वला योजना के लिए क्या, जो बिल्कुल फ्री होना चाहिए था।
उज्ज्वला वाला सिलेंडर तो खत्म करो जो फ्री में था।
बाबा एक बार नाम बता दीजिए, एड्रेस बता दीजिए ताकि लोगों को पहुंचने में आसानी।
मेरा नाम संत युवराज है, राधे रानी मंदिर, रांधेरा धाम, तहसील छाता, जिला मथुरा, उत्तर प्रदेश। मेरा नंबर है nine nine two seven four zero four six zero six. जिसे कोई भी समस्या का समाधान कराना हो, कोई प्रश्न हो, डायरेक्ट बात कर सकता है।
अच्छा, ये मस्जिदों में खुदाई चल रही है, उसको लेकर क्या राय है?
जो कोर्ट करेगा वो स्वीकार है, कोर्ट जो करेगा
हाँ, तो कानून था उन्नीस सौ इक्यानवे की यथास्थिति बनी रहेगी, तो खुदाई हो तो सारे मंदिर मस्जिद की हो, गिरजाघर के।
ये तो कोर्ट कोर्ट जाने, इसका काम कोर्ट का है। कोर्ट जब तक कोई निर्णय नहीं करेगा, हम कोर्ट से बड़े नहीं हो सकते, हम संविधान से बड़े नहीं हो सकते, हम राष्ट्र से बड़े नहीं हो सकते, हम देश से बड़े नहीं हो सकते।